इस वीडियो में मैं आपको figure of speech के बिस्वे में बताने वाला हूं कि figure of speech का मतलब क्या होता है और यह कितने होते हैं तो figure of speech यानि अलंकार आपने अलंकार तो पहले ही पढ़ा होगा यानि ऐसे सब्द होते हैं जो कापी की सुर्वा को बढ़ा देते हैं यानि जिस प्रकार से किसी इस्त्री की सुर्वा को आपूसर्ड बढ़ा देते हैं उसी प्रकार से जो अलंकार सब्द होते हैं वो किसी कापी की सुर्वा को बढ़ाते हैं और उसे मनुरंजन पूर्ण बना देते हैं अलंकार यानि ornaments यानी आबूशनड अलंकार जो सब्ध है वो आबूशनड से बना हॉआ है तो अलंकार बेसब्ध होते हैं जो किसी की सोभा को बढ़ा देती हैं तो यहाँ पर हम आपको बताएंगे पहला है simli यानि उप्मा अलंकार तो उपमा अलंकार यानि सिमली क्या है figure of speech तो इसकी definition है A simile is a definition A simile is a figure of speech A simile is a figure of speech A simile is a figure of speech that directly A simile is a figure of speech that directly compares that directly compares to different that directly compares to different things things in the simile in the simile the words like the words like and as are used Hindi may be A simile is a figure of speech that directly compares to different things in the simile the words like and as are used यानि इस उपमा अलंकार में direct यानि सीधे तौर पर दो अस्मान बस्तूमों में तुलना की जाती है और like as सब्दों का प्रियोग किया जाता है तो उपमा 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 वह अलंकार है वह अलंकार है जिसमी जिसमें उपमा वह अलंकार है जिसमें सीधे दो दो बिभिन या अलग प्रकार की जिसमें सीधे तो बिभिन बस्तूओं में बस्तूओं में तुलना की जाती है की जाती है उपमा वहा लंकार है जिसमें सीधे तो बिभिन बस्तूओं में तुलना की जाती है उपमा में लाइक और एज सब्दों का प्रियोग किया जाता है एक्जाम्पल लाइक अड्रीम तो इस सेंटेंस में लाइक वर्ड का यूज हुआ है यानि यहां पर इस सेंटेंस को पढ़ने पर पता चलता है कि दो बस्तूओं में कॉम्पेर किया जा रहा है लाइफ इज लाइक और ड्रीम यानि जो लाइफ है जीवन है उसकी तुलना की जा रही है यानि इस लाइफ वर्ड की तुलना की जा रही है इस ड्रीम के साथ में कॉम्पेर यानि तुलना की जा रही है यहां पर जीवन की तुलना की जा रही है सुपन से कॉम्पेर किया जा रहा है और मैंने यहां पर लिखाया है लाइक और एज तो लाइक और एज सब्दों का प्रियोग किया जाता है सिदे सिदे अगर मुझे किसी लाइन में हम इसका आर्थ अगर नहीं भी निकाल पाते हैं तो हम सिदे सिदे इसमें अगर लाइक और एज वर्ड देखेंगे तो वहां पर और सिमली होगा तो और एक्जामपल्स मैं आपको बताऊंगा सेकेंड नमबर सी इज लबली लाइक अरोज तो यहां पर भी उपमा की जा रही है यानि तुलना की जा रही है सी और किसकी अरोज यानि वह एक गुलाब के समान या गुलाब के जैसी प्यारी है तो यहां पर भी उपमा की जा रही है एक लड़की की एक गुलाब से तो यहाँ पर भी इसमें simly होगा और यहाँ पर जो मैंने like और as लिखवाया है तो like वर्ड यहाँ पर दिया गया है she is lovely like a rose तो यहाँ पर भी simly होगा next, third number she is as firm as a rock अगर कहीं पर as dot as आता है तब भी उस sentence में simly ही होगा या अगर like आता है तब भी वहाँ पर simly ही होगा she is as firm as तो यहाँ पर यह as आया है तो यहाँ पर भी simly ही होगा four number I wondered lonely as a cloud तो इस sentence में भी as word आया है तो इसमें भी simly होगा she falls like a tear from the eyes of a bride और इसमें like word का यूज हुआ है she falls like a tear from the eyes of a bride next number six है my love is like a red, red rose यहाँ पर भी like word का यूज हुआ है seven number look like the innocent flower इस sentence में भी like word का यूज हुआ है next eight number है see skims like a word on the form of a stream इस sentence में भी like word का यूज हुआ है तो यहाँ पर जितने भी sentence लिखे हुए हैं उन सभी में simly है figure of speech simly का यूज हुआ है nine number है life is as tedious as a twice told tell life is as यहाँ पर भी as का यूज हुआ है life is as tedious as a twice told tell तो इस sentence में भी simly है they fought like cats and dogs they fought like यहाँ पर like word का यूज हुआ है they fought बे लड़े like cats and dogs यानि बिल्लियों और कुत्तों के जैसे या वे बिल्लियों और कुत्तों के समान लड़े next है they ran like tiger वे चीते या बाग के जैसे दवडे तो यहाँ पर भी like word का यूज हुआ है यानि इस figure of speech यहाँ पर जो है simly होगा 12. it dropeth as the gentle rain from heaven तो यहाँ पर भी as का यूज हुआ है it dropeth as the gentle rain from heaven तो इसमें भी simly figure of speech का यूज हुआ है तो इस वीडियों में इतना ही मिलते हैं next वीडियों में उसे पहले अगर आपको यह वीडियों अच्छा लगा है तो आप इसे like और share कर दीजिए और channel को subscribe कर लीजिए thanks for watching